नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। बिहार की सियासत में इन दिनों राजनीतिक दलों के नेताओं का एक दूसरे से मिलकर भविष्य की राजनीति के लिए नई सियासी पारी खेलने के लिए नई राह बनाने का सिलसिला जारी है और इसमें अब ताज़ा मामला चिराग पासवान से जुड़ा है, जहां चिराग पासवान से अचानक से केंद्रीय गृह राज्य मंत्री nityanand rai ने मुलाकात की है। जी हां, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय गृह राज्य मंत्री nityanand rai की यह मुलाकात चिराग पासवान के साथ पटना में हुई है। पटना स्थित चिराग के आवास पर इन दोनों की मुलाकात हुई है और अचानक से हुई इस मुलाकात के पीछे के जो सियासी मायने हैं वे भी बेहद खास बताए जा रहे हैं। दरअसल चिराग पासवान को लेकर हम अगर देखें तो वो बिहार में एक ऐसे राजनेता के तौर पर उभरे हैं जिन्हें हर कोई अपने पाले में लाना चाहता है, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो चाहे वहाँ गठबंधन हो। और पिछले दिनों ही जब तेजस्वी यादव ने बिहार में दावत इफ्तार दिया तो उस दावत इफ्तार में जो सबसे खास मेहमान रहे उन चेहरे के रूप में चिराग पासवान रहे। चिराग पासवान का काफ़ी गर्मजोशी के साथ तेजस्वी यादव ने स्वागत किया था और उस दौरान तो तेजस्वी यादव की इफ्तार पार्टी में पहुंचे चिराग पासवान ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का पैर छू करके आशीर्वाद भी लिया था। और इनके इस आशीर्वाद लेने के बाद और अचानक से सियासी जो इफ्तार पार्टी थी उसमें शामिल होने के बाद कई तरीके के सियासी किस्से निकल आए कि क्या चिराग पासवान अपने हाथों में दो दो लड्डू लेकर चल रहे हैं कि अगर भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें अपने साथ लाने में कोई किसी तरीके की नानुकर या किसी प्रकार के समझौतेबाजी दिखाई तो तेजस्वी यादव के साथ जाने में भी चिराग पासवान को गुरेज नहीं हो सकता है। अभी ये सारी सियासी बातें चल ही रही थी कि अब अचानक से जो नई तस्वीर सामने आई है और जो उसमें चिराग पासवान की मुलाकात nityanand rai से हुई है। और इसमें सबसे बड़ी खास बात है कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता nityanand rai खुद चिराग पासवान के घर पर पहुंचे थे, पटना स्थित उनके आवास पर पहुंचे। दोनों के बीच काफी गर्मजोशी के साथ मुलाकात हुई। दोनों एक दूसरे के साथ काफी नजदीकटस्थ रूप से बतियाते दिखे और इतना ही नहीं, दोनों के बीच माना जा रहा है कि भविष्य की राजनीति के लिए सियासी गपशप भी हुआ। ऐसे में अब इस मुलाकात के बाद सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा यह माना जा रहा है कि आखिर nityanand rai को क्या ऐसी जरूरत आन पड़ी कि अचानक से वे चिराग पासवान से मिलने के लिए पहुंचे। तो इसके पीछे की जो मूल वजह है वह यह मानी जा रही है कि चिराग पासवान हालिया दिनों में जिस तरीके से अपनी सियासत की जो भविष्य की पारी है उसे खेलने के लिए अलग-अलग तरीके की बयानबाजी करते रहे हैं, उसमें उन्हें भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन वाले एनडीए में शामिल रखने के लिए भाजपा अब एक नई चाल चल रही है और उसमें भारतीय जनता पार्टी चिराग पासवान को यह भरोसा देना चाहती है कि आपके लिए वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी मनमाफिक सीटें देंगी, आपकी पार्टी लोजपा रामविलास को किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होगी और वे तमाम सीटें जो आप चाहते हैं वे सीटें भी आपको मिलेंगी। तो इन सब को लेकर के चिराग पासवान को माना जा रहा है कि आश्वस्त करने के लिए नित्यानंद राय उनसे मिलने के लिए पहुंचे थे। और सूत्रों का तो यहाँ तक कहना है कि चिराग पासवान को से नित्यानंद राय की जो यह मुलाकात हुई है, यह सब हुआ है केंद्रीय नेतृत्व के इशारे के बाद। माना जा रहा है कि नित्यानंद राय को जो केंद्रीय नेतृत्व है, यानी कि दिल्ली में जो बैठा के भाजपा का राष्ट्रीय नेतृत्व है, जेपी नड्डा, अमित शाह, पीएम मोदी जैसे जो लोग हैं, उन्होंने भी नित्यानंद राय को यह बताया है कि आप जाइए और चिराग पासवान से मिलिए। चिराग पासवान से होने वाली आपकी यह मुलाकात आगे आने वाले समय में लोकसभा चुनाव और अगले वर्ष होने वाले विधानसभा चुनाव के पहले बिहार में एनडीए को कुनबे को मजबूत करने के लिए कदम बढ़ाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण आयाम होगा। तो ऐसे में चिराग पासवान यह पूरी तरीके से आश्वस्त रहें कि वे एनडीए के ही हिस्से बने रहेंगे और एनडीए में उन्हें पूरा सम्मान मिलेगा। जिस प्रकार की वह इच्छा रखते हैं, सारी उनकी जो ज़रूरतें हैं वे पूरी की जाएंगी। इसके लिए माना जा रहा है कि नित्यानंद राय ने उनसे मुलाकात की और मुलाकात के दौरान दोनों के बीच अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव के दौरान बिहार में सत्तारूढ़ महागठबंधन को तमाम सीटों पर हराने को लेकर के रणनीति बनाने पर चर्चा हुई। अगर आप हालिया समय में चिराग पासवान की राजनीति को देखिएगा तो चिराग पासवान को हाल फिलहाल ही जो केंद्रीय जो सुरक्षा एजेंसियां होती हैं उनका सुरक्षा भी मिली थी। उनकी सुरक्षा में जो की गई है बढ़ोतरी थी, उसमें भी माना गया कि यह सब भविष्य की राजनीति के तहत दिया गया गृह मंत्रालय का एक अहम फैसला है। और अब नित्यानंद राय अचानक से चिराग पासवान से मिलने पहुंचते हैं। नित्यानंद राय के चिराग पासवान से हुई मुलाकात पर जैसा मैंने आपको बताया कि हमारे सूत्रों के अनुसार यह मुलाकात मूल रूप से यही था कि नित्यानंद राय चिराग को यह भरोसा देने आए थे कि आप एनडीए के विश्वस्त साथी के रूप में बने रहें और एनडीए में आपको हर वह सम्मान मिलेगा और हर वह चीज़ मिलेगी जो आप चाहते हैं, उस सारी इच्छाओं को पूरा करने के लिए भारतीय जनता पार्टी पूरे तरीके से प्रतिबद्ध है।